नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों हम कवर करने वाले हैं HK International Series का फर्स्ट ओडीआई मैच है जो कि दोस्तों पे खेला जाएगा हांगकांग वर्सेस कुवैत टीम्स के बीच। डीप प्लान्स करेंगे इस वीडियो में फुल स्टेप इन्फो। दोनों टीमों के एक एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। साथ में आप देखेंगे प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस और इस मैच का हमारा टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है वो भी आपको इस वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके शुरुआत करना। यदि आपने अब तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाले मैचेस की वीडियो आपको टाइम पे मिलती रहे। दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो आपने जल्दी से आगे हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार लिंक और करना करें तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पर सर्च करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाकर सर्च करें at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिखेगा। इक्कीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर होंगे। वही हमारा एकमात्र रियल चैनल है और उसी चैनल को आपने ज्वाइन करना। दोस्तों मैंने हमसे कुछ फेक चैनल भी लोगों ने बनाए हैं, तो प्लीज़ आप उनसे सावधान रहिएगा। और user name at the rate real F W P देख के इक्कीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर देख के हमारे रियल टेलीग्राम चैनल को ही आपने ज्वाइन करना है। दोस्तों बात करें मैच की, मैच मॉर्निंग में सुबह सात बजे से स्टार्ट होगा और दोस्तों मैच होने वाला है मिशन रोड ग्राउंड हांगकांग के अंदर मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों मैच की पिच की, तो विकेट बैलेंस मान के अपनी टीम को क्रिएट करेगा। हालांकि दोस्तों इस ग्राउंड के अंदर जो बॉलर्स हैं उनको एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलता है, बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग मुकाबला आपको देखने को मिलेगा नहीं। हालांकि दोस्तों इस ग्राउंड पर जो चार ओडीआई मैच खेले गए हैं टोटल, उसमें से तीन मैच बैटिंग फर्स्ट ने जीते हैं, एक मैच बैटिंग सेकंड ने जीता है। फर्स्ट इनिंग का दोस्तों इस ग्राउंड का जो एवरेज स्कोर है वो दो सौ तैंतालीस रन का है। हालांकि दोस्तों इस ग्राउंड का जो हाईएस्ट टोटल है वो हांगकांग के नाम ही है, दो सौ उनहत्तर रन उन्होंने करे थे और लोएस्ट टोटल स्कॉटलैंड स्कॉटलैंड के नाम है एक सौ पचास का। स्कोरिंग पैटर्न भी आप देखना चाहें देख सकते हैं। जो चार मैच हुए हैं, दो मैच में दोस्तों यहाँ पे दो सौ से ढाई सौ के रेंज में स्कोरिंग हुई है और दो मैच में यहाँ पे ढाई सौ से ऊपर स्कोरिंग हुई है। तो आप दो सौ पचास से दो सौ सत्तर के रेंज में स्कोरिंग देख सकते हैं। हालांकि दोस्तों जो हांगकांग की टीम है इस मैच में मजबूत रहेगी, उनको होम ग्राउंड पर मैचेस हो रहे हैं तो उसका भी उनको एडवांटेज मिलेगा। रिसेंट में दोस्तों HK InternationalSeries के अंदर अभी टी ट्वेंटी सीरीज चल रही थी HK इंटरनेशनल के नाम से, दो तीन दिन पहले वो सीरीज खत्म हुई। वहाँ पे ये जो क्वाड्रेंगुलर सीरीज थी उसमें चार कंट्री शामिल थी, हांगकांग थी, मलेशिया थी, बहरीन थी, कुवैत थी। और दोस्तों यहाँ पे जो सीरीज है ओडीआई सीरीज है, तो यही चारों टीम यही चारों टीम को जी ओडीआई सीरीज भी खेली जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे जो हांगकांग की टीम है उस सीरीज के अंदर चार मैच खेले थे हांगकांग ने, चार के चारों मुकाबले जीते थे और फाइनल भी उन्होंने टी ट्वेंटी का जीता था। वही दोस्तों इनके जो सारे प्लेयर्स हैं ये, ये लोग ओडीआई खेलते रहते हैं। वही दोस्तों जो कुवैत की टीम है इनके प्लेयर्स अभी तक एक भी बार कोई भी ओडीआई इंटरनेशनल नहीं खेले, इनके लिए पहला ओडीआई मैच है। ये हमेशा टी ट्वेंटी ही खेले हैं और इनके मैंने काफ़ी सारे प्लेयर्स के स्टैट्स जाके चेक करने की कोशिश की, लेकिन किसी भी प्लेयर को ओडीआई के स्टैट्स नहीं है, मतलब ये लोग ओडीआई खेले ही नहीं है। इनके कुछ प्लेयर हैं जो लिस्ट वगैरह खेले हुए हैं, जो कि डोमेस्टिक का पचास ओवर का गेम होता है, तो इसीलिए इनके मुझे ओडीआई के स्टैट्स नहीं मिले, इसलिए सारे प्लेयर्स के मैंने रिसेंट के स्टैट्स लिखे हुए हैं। रिसेंट के इनके टी ट्वेंटी I के स्टैट्स हैं। अभी जो सीरीज टी ट्वेंटी I चल रही थी उसी सीरीज के स्टैट्स हैं सारे प्लेयर्स के। और बैटिंग ऑर्डर भी लगभग सेम रहेगा, क्योंकि कुवैत का जो टी ट्वेंटी में स्क्वाड था सेम स्क्वाड उनका यहाँ पे भी रहने वाला है ओडीआई के अंदर, इन्होंने कोई चेंजेस नहीं किए। हालांकि हांगकांग की टीम में एक चेंज हुआ है, इनके जो स्टार ऑलराउंडर थे एजाज खान, वो ओडीआई स्क्वाड का पार्ट नहीं है तो वो नहीं खेलेंगे।
बाकी इनका भी लगभग सेम है। तो स्टार्ट करते हैं। इनकी तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे निजाकत खान के साथ ओपन करने आएंगे अंशुमन राथ। निजाकत की बात करें जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, अब रिसेंट में इनने दोस्तों जो चार मैच खेले थे टी ट्वेंटी के, सत्ताईस, एक, बीस और सैंतीस का स्कोर किया था, तो अच्छे ठीक ठाक स्कोर थे, तीन अच्छे स्कोर थे। एक मैच में इन्होंने बॉलिंग कराई थी, रेगुलर बॉलिंग नहीं करते, पार्ट टाइम दो चार ओवर डाल सकते हैं, आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। तगड़े बल्लेबाज हैं, आप अपनी टीम में जरूर ट्राई करें। एक बैटिंग ऑलराउंडर इनके साथ ओपन करने आएंगे अंशुमन राथ जो कि लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, रिसेंट फॉर्म गजब का दिखा है। जो तीन मैच सीरीज हुई थी, जो अभी इनकी HK इंटरनेशनल सीरीज, वहाँ पे तीन मैच ये खेले थे, उनचास, सत्तावन और इक्कीस का स्कोर किया था। तो अच्छे पिक रहेंगे, आप इनको भी अपनी टीम में पिक कर सकते हो। इंटरनेशनल में अच्छे स्टार्स हैं इनके। वन डाउन बैटिंग करने आएंगे बाबर हयात जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, जो रिसेंट में सीरीज हुई थी उसमें चार मैच में बिल्कुल फराक थे, अंडर टेन चारों मैच में आउट हुए। बहुत लेस सिलेक्शन होगा। यदि आप रिस्क टेकर्स हैं तो आप ग्रैंड लीग बाबर हयात को जरूर ट्राई करें। टैलेंट की कोई कमी नहीं है, लंबे लंबे छक्के मारने के लिए जाने जाते हैं, लेकिन फॉर्म एकदम खराब है। तो जिनको रिस्क लेना है ट्राई कर सकते हैं अपनी टीम में, ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे। बात करें किंचित शाह की जो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, कुछ और की बॉलिंग भी कर सकते हैं। अब दोस्तों रिसेंट में जो चार मैच के लिए लास्ट गेम उनतीस रन एक विकेट, उसके पहले जीरो रन जीरो रन आठ रन, तो बैटिंग से एक ही सही स्कोर है उनतीस का, लेकिन बॉलिंग उन्होंने दो मैच में कराई थी, यहाँ पे जीरो विकेट, यहाँ पे एक विकेट। तो कुछ ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं क्योंकि ये ओडीआई क्रिकेट है, पचास ओवर का गेम है, तो पचास ओवर गेम में आप इनसे चार पाँच ओवर जरूर देखेंगे। तो चार से लेकर पाँच ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं, प्लस मिडल ऑर्डर बैटिंग करेंगे तो ठीक ठाक ऑप्शन है, आप ट्राई कर सकते हैं। यासिन मुर्तजा बहुत अच्छे left arm orthodox left hand batsman. अब लास्ट गेम में पैंतालीस रन एक विकेट, उसके बाद तेरह रन एक विकेट, तेईस रन एक विकेट, उनतीस रन जीरो विकेट। हर मैच में बॉलिंग है, आप इनसे लगभग आठ ओवर के आसपास बॉलिंग देखेंगे और साथ में आप नंबर पाँच के आसपास बैटिंग करते हुए देखेंगे तो कैप्टनसी के एक सेफ ऑप्शन है आपके लिए। जिसान अली की बात करें, इस टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज, अब दोस्तों जो सीरीज अभी हुई थी इनकी HK इंटरनेशनल, उसमें एक ही मैच खेले थे, सात रन किए थे। हालांकि दोस्तों यदि आप इनका डोमेस्टिक का रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो क्योंकि एक ही मैच वहाँ पे खेला था इसलिए मैंने इनका डोमेस्टिक का रिसेंट फॉर्म लिखा है, वहाँ पे इनका स्कोर ठीक ठाक था डोमेस्टिक में। तो यदि खेलते हैं तो मेरे हिसाब से जीएल में ही रोटेट करिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, क्योंकि सामने वाली टीम को जो कीपर है ना कुवैत की, वो ज़्यादा बढ़िया पिक रहेंगे। बात करें हारून अरशद की, ये राइट आर्म मीडियम है, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, लास्ट गेम में जीरो विकेट था, उसके पहले दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, तो लास्ट के चार मैच में इनके नाम छः विकेट हैं, तो ये भी बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे, आठ दस ओवर भी डाल सकते हैं। एहसान खान तो मस्ट है पिक, दस ओवर कंफर्म डालेंगे, इस टीम के मेन बॉलर हैं, स्पिनर होने के बावजूद भी डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं। लास्ट गेम जो खेलते थे टी ट्वेंटी का, वहाँ पे दो विकेट, उसके पहले दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, आप रिकॉर्ड देख सकते हैं। लास्ट चार मैच में इनके नाम आठ विकेट हैं, तो मस्ट है पिक, कैप्टन वाइस कैप्टन के एक बहुत अच्छे ऑप्शन आपके लिए रहने वाले हैं एहसान खान। गजनफर की बात करें, लेग ब्रेक दो ही मैच खेले थे, चार विकेट निकाला था टोटल, तो ये भी अच्छे ऑप्शन रहेंगे। नासरुल्लाह राणा के ओवर कर सकते हैं, तीन मैच खेलते तीन विकेट मिलता था, कभी कभार ओवर कट हो जाते हैं। इन्होंने एक नया प्लेयर अपने स्क्वाड में डाला है जो कि टी ट्वेंटी सीरीज के स्क्वाड में नहीं था, ओडीआई के स्क्वाड में है, वो है आयुष शुक्ला। डोमेस्टिक में इनका परफॉर्मेंस अच्छा था इसलिए इनको डाला गया है। और डोमेस्टिक में जो लास्ट के कुछ मैच खेले थे आप रिकॉर्ड देख सकते हैं, पाँच विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट। तो डोमेस्टिक के पाँच मैच में आप रिकॉर्ड देख सकते हैं, दस विकेट है, तो अच्छा करके आ रहे हैं, जीएल में रोटेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये प्लेइंग इलेवन रह सकता है और बैटिंग ऑर्डर भी लगभग यही देखने को मिलेगा आपको हांगकांग का, तो आप देख सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों इस मैच की जो मैं दूसरी टीम रहने वाली है कुवैत की, लेकिन उससे पहले बता दूं आपको जो फाइनल टीम इस मैच का मिलेगा, फाइनल अपडेट मिलेगा, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा।
Telegram Channel का लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, क्लिक करके तुरंत जुड़ जाएं। ऑलरेडी वहाँ पे इक्कीस हज़ार के आसपास लोग ज्वाइन हो चुके हैं। और टेलीग्राम जुड़ना दोस्तों बिल्कुल फ्री है, तो डिस्क्रिप्शन में पहले कमेंट में लिंक है, ज्वाइन कर लो। और यदि आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो यार ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते हैं, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो। अब कुवैत की बात करते हैं जो कि इस HK international T twenty series वहाँ पे चार मैच खेले थे, सिर्फ एक मैच जीते थे, वो भी लास्ट मैच जो बहरीन बहरीन के साथ खेले थे वही जीते थे, बाकी ये सारे मैच हार गए थे। इनकी तरफ से आपको ओपनिंग करते देखेंगे मीत भाउसर, इनके साथ ओपन करने आएंगे रवीजा संद्रुवन। यदि बात करें भाउसर की जो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपिंग सेक्शन मिलेंगे जो लास्ट के चार मैच खेले थे पच्चीस पंद्रह जीरो और सड़सठ का स्कोर था। तो ओवरऑल ठीक ठाक से भी रहेंगे, आप ट्राई कर सकते हो, अच्छे ऑप्शन विकेट कीपिंग सेक्शन से रहेंगे क्योंकि विकेट के विकेट कीपिंग सेक्शन में ज़्यादा ऑप्शन है नहीं, तो आप इनको पिक कर सकते हैं। इनके साथ ओपन करने आएंगे रवीजा संद्रुवन जो कि राइट हैंड बैट्समैन है। लास्ट के जो चार गेम इनके थे सैंतीस तीस बारह और एक का स्कोर था, आखिरी के दो गेम में तीस प्लस का स्कोर था, तो ये भी ठीक ठाक ऑप्शन आएंगे बैटिंग सेक्शन से। अदनान इद्रिस को जरूर ट्राई कर लीजिएगा, राइट हैंड बैट्समैन है और ब्रेक बॉलिंग करेंगे। दोस्तों जो चार मैच खेले थे टी ट्वेंटी के, पंद्रह रन एक विकेट, अठारह रन नौ रन तेरह रन एक विकेट, दो मैच में बॉलिंग कराई थी, दोनों विकेट ले गए थे। तो ये भी आपको जैसे सामने वाली टीम में किंचित सा है ना, सेम टू सेम आप अदनान इद्रिस को समझ सकते हो। ये भी आपको चार पांच ओवर बॉलिंग डालते हुए दिखेंगे, साथ में बैटिंग करेंगे वन डाउन। तो कैप्टनसी की ग्रैंड लीग पे अच्छा ऑप्शन है। स्मॉल लीग में एज अ प्लेयर जरूर रखिएगा क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ पॉइंट दे सकते हैं। अली जहीर को आप छोड़ सकते हो, नीचे खेलते हैं, कुछ खास प्रदर्शन नहीं है रीजन में। उस्मान घानी जिस टीम के विकेट कीपिंग करेंगे इस टीम के लिए, इनका भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं था रीजन में, आप सिर्फ जीएल रोटेट करिए नहीं तो छोड़ दीजिए। सईद मोनिंग लास्ट गेम जो इस टीम ने खेला था इनको नंबर छः पे हिटिंग के लिए भेजा था। हालांकि दोस्तों इनका जो बैटिंग पोजीशन होता है ना वो होता है आपको नंबर नौ के आसपास दिखेंगे, लेकिन कब, जब टीम के जल्दी विकेट गिर जाएंगे तब। लेकिन यदि टीम के टॉप ऑर्डर बहुत देर तक खेल जाता है तो टीम हिटिंग के लिए कभी भी सईद मोनिब को ऊपर भेज सकती है, अच्छी हिटिंग करते हैं। लेकिन यदि ठीक ठाक मतलब जल्दी विकेट जाते हैं तो मोनिब को लोग नीचे रखते हैं, फिर नंबर छः पे बिलाल ताहिर आपको दिखेंगे, सात पे नौफर दिखेंगे, आठ पे सिराज दिखेंगे, फिर नौ पे आपको मोनिब दिखेंगे। लेकिन मोनिब को कभी भी टीम भेज सकती है हिटिंग के लिए क्योंकि अच्छी हिटिंग कर रहे हैं। टी ट्वेंटी के अंदर लास्ट टी ट्वेंटी में इकतीस रन की, उसके बाद बाईस उन्नीस उन्नीस, तो बैटिंग से अच्छे फॉर्म में दिखेंगे। साथ में बॉलिंग से भी देखिए दो विकेट दो विकेट एक विकेट एक विकेट, मस्ट है पिक आपकी टीम होना चाहिए। बॉलिंग फर्स्ट में ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं क्योंकि डेथ में भी यही डालते हैं। बिलाल ताहिर थोड़ा नीचे खेलते हैं, लास्ट के जो तीन मैच हैं पंद्रह पैंतीस और एक का स्कोर है, बॉलिंग एक ही मैच में करी हुई है तो बॉलिंग का कोई भरोसा नहीं, इसलिए रिस्की रहेंगे। असलम नफर भी पाँच सात ओवर डाल सकते हैं, लास्ट गेम एक विकेट, उसके बाद दो विकेट एक विकेट एक विकेट जेल के अंदर ट्राई कर सकते हैं। सिराज खान भी अच्छे ऑप्शन रहेंगे, बैटिंग से अच्छे फॉर्म में, लास्ट के जो चार गेम है बॉलिंग हर मैच में कराई है, एक पचास भी है लेकिन बॉलिंग से सिर्फ एक ही विकेट है, तो ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे। इलियास दो ही मैच खेले थे, लेफ्ट आर्म पेसर है, दो मैच में टोटल तीन विकेट थे। शाहरुख कुडुस ने तीन मैच खेले थे, टोटल चार विकेट निकाले थे। अब दोस्तों बेंच में जो प्लेयर हैं ये लोग शायद आपको खेलते हुए ना दिखें। यासिन पटेल में डोमेस्टिक का रिकॉर्ड यासिन पटेल का बहुत अच्छा था रीजन में, और हो सकता है जो सेम प्लेइंग इलेवन में दिया हुआ है इसी प्लेइंग इलेवन के साथ कुवैत की टीम जाए और बैटिंग ऑर्डर भी लगभग यही देखने को मिले, और लास्ट मैच में तो यही इनका प्लेइंग इलेवन और यही बैटिंग ऑर्डर था। अब दोस्तों इस मैच का टीम क्या है, चलिए टीम देख लेते हैं। लेकिन दोस्तों जो फाइनल टीम मिलेगा वो आफ्टर टॉस Telegram Channel पर मिलेगा। ऑलरेडी टेलीग्राम पे इक्कीस हज़ार से ज़्यादा दोस्त ज्वाइन हो चुके हैं, वहाँ पे जुड़ना बिल्कुल फ्री है। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, आप भी जल्दी से जाकर ज्वाइन हो जाएँ। तो दोस्तों बात कर लेते हैं हम टीम की।
दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं जाऊंगा मीत भावसर के साथ। हालांकि दोस्तों यहाँ पे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन मुझे लगा नहीं, इसलिए मैं और किसी को प्रेफर करूंगा नहीं। बात करें दोस्तों बैटिंग सेक्शन की, तो यहाँ से मैंने अंशुमन रात को अपनी टीम में रखा है, रविजा संद्रोन को रखा है। तीसरे बल्लेबाज जो लोग ऐसे प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हैं जहाँ पे तीन बैट्समैन लेने हैं, तो वहाँ पर लोग किंचित शाह और बाबर हयात में से किसी को ले सकते हैं। बाबर हयात बल्लेबाज अच्छे हैं लेकिन फॉर्म खराब है। किंचित शाह कुछ और की बॉलिंग भी कर सकते हैं बैटिंग के साथ साथ, तो ये भी एक ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे, आप ट्राई कर सकते हो। आफ्टर टॉस हो सकता है मैं भी अपनी टीम में इनको रखूँ। मैं ऐसी साइड पर जरूर रखूंगा जहाँ पे तीन बैट्समैन लेना जरूरी है, क्योंकि चार पांच ओवर बॉलिंग डाल सकते हैं, प्लस बैटिंग भी मिडल ऑर्डर पर कर लेंगे, तो उस प्लेटफॉर्म पर मेरी टीम में रहेंगे किंचित शाह। बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की, तो इसमें टीम यासिर मुर्तजा है, सिराज खान है, हारून अरशद है, निजाकत खान है और अदनान इद्रीस है। मैं पांचों ऑलराउंडर में लेके जा रहा हूँ क्योंकि पांचों ऐसे प्लेयर हैं जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। निजाकत खान हो सकता है कम बॉलिंग कराएं, बाकी चार से आप अच्छी खासी बॉलिंग देखेंगे। बात करें दोस्तों बॉलिंग सेक्शन की, तो इसमें एहसान खान लिया मस्ट पिक, मोनी भी मस्ट पिक है, गजनफर भी मस्ट पिक है, बहुत अच्छे लेग बॉलर हैं, रिसेंट में अच्छा करके आ रहे हैं। बाकी यहाँ से कुडुस को आप ग्रैंड लीग ट्राई कर सकते हो, इलियास अहमद को बॉलिंग फर्स्ट में ग्रैंड लीग ट्राई कर लीजिएगा। बात करें दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन टीम की फाइनल प्रीव्यू की, तो दोस्तों कैप्टन ने करा हुआ है यहाँ से यासिर मुर्तजा को वाइस कैप्टन दोस्तों मेरे यहाँ से एहसान खान, दोनों ऐसे प्लेयर हैं। स्पेशली दोस्तों मुर्तजा आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए देखेंगे, मिडल ऑर्डर के अंदर बैटिंग करेंगे, प्लस आपको आठ दस ओवर के आसपास बॉलिंग डालते हुए नजर आएंगे। एहसान कंफर्म दस ओवर डालेंगे, लेकिन बैटिंग ऑर्डर इनका थोड़ा सा नीचे रहता है, लेकिन बॉलिंग से बहुत अच्छे बॉलर हैं, ऑफ ब्रेक बॉलर होने के बावजूद भी डेथ में बॉलिंग डालते हैं हांगकॉन्ग के लिए। ये हमारे सीबीसी हैं, ये दोनों बेस्ट है स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन के। ग्रैंड लीग के अंदर जो आप सीबीसी ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग के अंदर आप सीबीसी बना सकते हो निजाकत खान को। इसके अलावा बॉलिंग से बात करें, तीनों बॉलर अच्छे हैं। यदि कुवैत को पहले बॉलिंग आता है तो मोनिब को ट्राई कर सकते हो, गजनफर हमेशा अच्छे ऑप्शन रहेंगे। कुवैत के सारे बॉलर ग्रैंड लीग में सीबी, हांगकॉन्ग के सारे बॉलर ग्रैंड लीग पे सीबीसी के अच्छे ऑप्शन रहेंगे। अब दोस्तों एक चीज़ मैं आप, आपको क्लियर कर दूं, जो लोग ऐसे प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हैं जहाँ पे तीन बैट्समैन लेना जरूरी है, तो वो लोग यहाँ पे किंचित शाह को ले लेंगे। किसकी जगह? सिराज खान की जगह या फिर हारून अरशद की जगह, इन दोनों में से किसी एक की जगह आप यहाँ पे अपनी टीम में किंचित शाह को रख सकते हो। तो ये एक चेंज आप कर सकते हो जो लोग ऐसे प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हैं जहाँ पे तीन बैट्समैन लेना जरूरी है। बाकी स्मॉल लीग टीम मेरा यही है और अभी इसी टीम से मैं स्मॉल लीग कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूंगा। आफ्टर टॉस जो मेरी फाइनल टीम होगी मैं आपके साथ टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। टेलीग्राम पर मैं दोनों टीम शेयर करता हूँ, ड्रीम की भी मैं शेयर करता हूँ और अदर प्लेटफॉर्म की भी शेयर करता हूँ, क्योंकि भाई हर लोग हर जगह खेल रहे हैं तो सबके लिए टीम आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर। जो भी मेरी टीम होगी, जिस टीम से मैं खेलूँगा मैं आपको दे दूंगा। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना बिल्कुल फ्री है और इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, क्लिक करिए और तुरंत आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। ऑलरेडी वहाँ पे दोस्तों इक्कीस हज़ार से ज़्यादा दोस्त ज्वाइन हो चुके हैं, तो आप क्यों देर कर रहे हो, बिल्कुल फ्री है। मॉर्निंग में आपको सारा अपडेट मिल जाएगा टेलीग्राम पे टॉस के बाद, तो ज्वाइन कर लीजिए। और वीडियो लाइक नहीं किया था तो लाइक कर दीजिए और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो वॉच करने के लिए दिल से धन्यवाद।